मारेंगे।
उन्होंने मुल्ला ने मार भी लिए बालक, और जब वे पिटे तो उनकी बड़ी सेफ्टी हो रही है, हमारी कोई सेफ्टी नहीं है। बालक डर है कैसे आ जाए जब उनकी गैल सरपंच नहीं, और वो तो कहा आई हूँ पार्षद नहीं, कोई नो है, ना कोई पार्षद है, ना कोई ब्लॉक समिति वाला, कोई नो। अब के सारे ने सबन ने वोट देंगे बहन चौधन ने, हम भी जब हमारे बालकन की गैल हमको कौन न आ रहे तो गाँव दुनिया में यू सेल जल्दी से जल्दी होनी चाहिए, हमारी कोई तो मदद करो। नए गांव को कोई मदद नहीं कर रहे हो हमारी। हैं मुसलमान की तो इतनी मदद कर रहे हैं, सरपंच भी बिक लिया बहन चोद, और ले जा रहे तो हमें भी ले जाए। जब हमारे बालक मर रहे तो हम जी का कहा करेंगे, जब हमारे बालक मर रहे तो हम जी का कहा करेंगे, हम जाएंगे पुलिस में, हमें ले जाओ पुलिस।
नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से जो हमने पिछले वीडियोस में आप लोगों को बताया कि कोई भी मुसलमान देशभक्त नहीं हो सकता है यदि वो अपनी कुरान और हदीसों पर पूर्णतया पालन करते हुए आगे बढ़ता है। और इस बात को पूरी तरीके से सिद्ध करने के लिए हमने आपको पहले भी बहुत सारी आयतें दी हैं, बहुत सारी हदीसें ऐसी बताई हैं और हमने प्यारे नबी के जीवन से भी ऐसे बहुत सारे उदाहरण निकाल करके आपको दे रखे हैं। आप पिछले वीडियोस देखें, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। लेकिन आज की तारीख में मैं आपको हदीसों, कुरान की आयतों से, प्यारे नबी के जीवन से कुछ बताने वाला नहीं हूं, बल्कि उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनके जो बालक हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनके जीवन से ही निकाल करके कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। अभी की बात है कि पाकिस्तान में किस प्रकार से आपने देखा कि नाबालिग बच्चियों को भी उनका अपहरण करके, ज़बरदस्ती से उनकी शादी करके उनको इस्लाम कबूल करवाया गया। बाद में वो बच्चियां रोते रोते इस बात को स्वीकार कर रही हैं कि हमारे साथ ये ज़बरदस्ती हुई है और हम इस्लाम में बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। इस्लाम में नारी की क्या दशा होती है, किस प्रकार से नारी को एक कुत्ते और एक कुतिया या गधे से भी बदतर माना गया है, किस प्रकार से उसको पीट सकते हैं आप, उसका जिना कर सकते हैं, बलात्कार कर सकते हैं, जब चाहे उठा करके तलाक दे सकते हैं और एक पराये मर्द के साथ में उसको रात बिताने के लिए मजबूर कर सकते हैं हलाला के नाम पर। वो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर लिखी गई हैं और वो भी हमने आपको बताई हैं। इन हिंदू बच्चियों के साथ में वो ज़्यादती, वो ज़बरदस्ती आपने देखी, उसके जो पिता हैं बेहद परेशान हैं और वो खुद कह रहे हैं कि इस जो हमारे साथ में जो ज़्यादती हुई है उससे बेहतर होता कि आप हमें जिंदा ही गोली मार देते, वो ज़्यादा बेहतर होता।
हिंदुओं की स्थिति पाकिस्तान में बेहद ख़राब है। वहाँ की मीडिया इस बात को कई बार स्वीकार कर चुकी है। यहाँ तक कि एक व्यक्ति यदि वो मर जाता है पाकिस्तान में, वो हिंदू है, तो भी उसका अंतिम संस्कार वो अपने हिसाब से नहीं कर सकते। एक सिक्का गर्म करते हैं, मरे हुए की हथेली पर रखते हैं ताकि यहाँ से थोड़ा सा पोर्शन जल जाए, उसके बाद में उन लोगों को दफनाना पड़ता है, क्योंकि पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं वो कहते हैं कि हमारी हवाएं गंदी हो जाएंगी यदि तुमने इसको जलाया। और किसी भी इस्लामिक स्टेट में किसी अन्य मजहब, धर्म, मत, संप्रदाय को अपने कस्टम निभाने की कोई भी अनुमति नहीं है। भारत में देख लीजिए, मुसलमान चाहे वो बकरा ईद हो कोई उनका विरोध नहीं करता है, मुहर्रम हो कोई उनका विरोध नहीं करता है, ईद हो कोई विरोध नहीं करता है। जमातें बैठती हैं, सड़कें जाम हो जाती हैं, पूरे गांव के गांव, शहर के शहर ठप हो जाते हैं, कोई मना नहीं करता है। पांचों वक्त लोगों को कहते हैं अजानों में कि तुम्हारा जो भगवान है, ईश्वर है, वो कुछ नहीं है, जो हमारा कुरानी अल्लाह है वही सबसे बड़ा है, वही सबसे बेहतर है, मोहम्मद ही उसका रसूल है और बाकी कोई कुछ भी नहीं है। पांचों वक्त जोर जोर से चिल्ला चिल्ला करके कहते हैं, किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई कुछ कहने वाला नहीं है। लेकिन जितने भी इस्लामिक स्टेट हैं उनमें कोई भी अन्य धर्म, मत, पंथ, संप्रदाय का व्यक्ति सिर उठाकर नहीं चल सकता है, सिर उठाकर के बात नहीं कर सकता है और अपने कस्टम्स को भी वो नहीं निभा सकता है। ये तो रही एक इस्लामिक स्टेट्स की बात, लेकिन भारत में जो लोग रह रहे हैं उनकी भी सबसे पहली जो ईमानदारी है वो इस्लाम के लिए है, ना कि किसी देश के लिए। मैं पहले भी बता चुका हूं कि इस्लाम में देशभक्ति हराम है और वो केवल और केवल इस्लाम भक्ति कर सकते हैं। कल आपने Akbar Lon का स्पीच सुना, जोर जोर से चिल्ला चिल्ला करके उसने कहा पाकिस्तान को यदि कोई एक गाली देगा तो मैं उसको दस गालियां दे दूंगा। और उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि पाकिस्तान में भी उसके मुसलमान भाई हैं और वो खुद भी एक मुसलमान है। अनंतनाग से नेशनल कॉन्फ्रेंस का कैंडिडेट है। पाकिस्तान की जिंदाबाद के नारे उसने स्टेज से बोले और उसने ही नहीं बोले, सामने जितने मुसलमान खड़े हुए थे उनसे भी बुलवाए और उनसे ना केवल बुलवाए, वो जोशो खरोश में वो नारे बोल भी रहे थे। हिंदुस्तान में हो या किसी भी देश में क्यों ना हो, कहीं भी मुसलमानों के ऊपर थोड़ा भी अत्याचार हो तो इनके सारे इस्लामिक स्टेट्स जहां भी आप देखें, यूएनओ तक मुसलमानों को बड़ी तरजीह दी जाती है। लेकिन हिंदू, चाहे वो बांग्लादेश में परेशान हो, चाहे वो पाकिस्तान में परेशान हो, ना यूएनओ की आंख खुलती है और ना ही मानवाधिकार वालों की आंख खुलती है।
पहली बार भारत की सरकार ने संज्ञान लेते हुए सीधे हस्तक्षेप के जरिए कहा कि हिंदू बच्चों की यदि ऐसी स्थिति हो रही है तो ये चिंता का विषय केवल हमारे लिए नहीं, ये आपके लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी चिंता का विषय है। हिंदू विश्व भर में कहीं पर भी क्यों ना हो, पिछले सत्तर साल से कंटिन्यू हम स्वयं देख रहे हैं कि हिंदुओं की कहीं पर भी कोई पूछ नहीं है, कोई उनको सुनने गिनने वाला नहीं था। आज पहली बार हमें ये महसूस हो रहा है कि नरेंद्र मोदी है, उसकी सरकार है जो विश्व भर के हिंदुओं के लिए चिंतित है। इस बात को मैं इसलिए भी कह सकता हूं, जो मैंने वीडियो पिछले दिनों आपको बना करके दी थी, जिसमें नरेंद्र मोदी सरकार का एक बेहद खास निर्णय था कि विश्व भर में यदि कोई हिंदू है और वो भारत आकर के रहना चाहता है, यदि वो भारतवर्ष में छः साल कंटिन्यू रहता है तो उसको यहाँ की पक्की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी। यहूदी का बच्चा किसी भी देश में क्यों ना पैदा हो, इजराइल की नागरिकता उसको तुरंत ही मिल जाती है। कोई भी यहूदी विश्व भर में कहीं पर भी क्यों ना रहता हो, यदि उसको कोई भी कष्ट होगा तो इजरायली सरकार अपने मूल नागरिकों की तरह ही उसकी सुरक्षा की गारंटी देती है और उसको अपने देश में वापस लाने के लिए तत्पर रहती है पूरे विश्व भर में। हालांकि अभी जो गोवा से रिपोर्ट आई है, जिस प्रकार से न्यूजीलैंड में क्राइस्ट चर्च में हमला हुआ, उसी प्रकार से गोवा में भी यहूदियों के ऊपर हमला हो सकता है, ऐसा अलर्ट आया है। लेकिन अगर इस प्रकार से ये किसी भी यहूदी के ऊपर हमला हुआ तो आप स्वयं देख लेना कि विश्व भर में हमलावरों की क्या स्थिति, क्या सजा इजराइल मुकर्रर करेगा। उसी की तर्ज पर नरेंद्र मोदी सरकार ने हिंदुओं की सुरक्षा की गारंटी ली है और वो भी हिंदुओं के लिए आगे बढ़कर तत्पर दिखाई दे रही है। लेकिन जिस प्रकार से Akbar Lon या फिर akbaruddin ओवैसी या फिर असदुद्दीन ओवैसी या फिर आजम खान जैसे जितने भी बड़े लीडरान इस देश में बैठे हुए हैं या जितने भी प्रभावी मुसलमान इस देश में बैठे हुए हैं, उन सब के, इमरान मसूद को ही ले लीजिए, इन सब के यदि आप बयानबाजी निकालेंगे तो इनकी सबसे पहली प्राथमिकता इनका इस्लाम है, क्योंकि मोहम्मद, मोहम्मद की कुरान, मोहम्मद की हदीसें, उनका पूरा जीवन चरित्र इसी बात को कहता है, काफिरों को नष्ट करो, काफिरों को ख़त्म करो और कुफ्र को जब तक तुम नष्ट नहीं कर दोगे तब तक तुम्हारा अल्लाह के नज़दीकी ऑर्बिट में टिकट पक्का नहीं होगा, तुम जन्नत नहीं जाओगे। इस सनक को भर करके प्रत्येक मुसलमान को हम हिंदुओं, यहूदियों, ईसाइयों, बौद्ध, जैन, सिख के खिलाफ भड़काया जाता है, भरा जाता है। विश्व भर में कहीं भी इनकी कोई गारंटी नहीं है कि ये किसी भी अन्य व्यक्ति का साथ देंगे अथवा नहीं देंगे।
ये अपने देश के लिए कुछ करेंगे अथवा नहीं करेंगे, पर यह गारंटी जरूर है कि वो अपने दीन के लिए, इस्लाम के लिए भरपूर करेंगे। अब फैसला आप लोगों के हाथ में है कि हिंदू जिस प्रकार से हजारों वर्षों से शोषित होते आ रहे हैं, अपने कस्टम्स को छोड़ते आ रहे हैं, अपने वेदों से दूर होते जा रहे हैं, अपनी मान्यताओं से दूर होते जा रहे हैं, पाकिस्तान में लगातार वहाँ के हजारों मंदिरों को तोड़ करके उनके ऊपर मस्जिदें जो बनाई जा रही हैं, या फिर भारतवर्ष में मुगल काल में, इस्लामिक काल में जो मंदिरों को तोड़कर उनके ऊपर मस्जिदें बनाई गई, जो हमारे तक्षशिला या नालंदा के विश्वविद्यालयों को जलाकर खाक कर दिया गया, या फिर एक मण गले का जनेऊ निकाल करके तोलने के बाद ही उन ब्राह्मणों के सिरों के चबूतरों के ऊपर कुर्सी बिछाकर उन मुसलमानों ने जिन्होंने बाद में ही खाना खाया, उन सब शोषणों के बावजूद यदि आपका मन नहीं भरा है तो बिल्कुल आप देशद्रोही ताकतों का साथ दें और इस देश को एक बार फिर से खूब लुटवा सकते हैं। लेकिन यदि अब आपके मन में त्राही त्राही आ गई हो, यदि अब आपको लगने लग गया हो कि हाँ भाई अब जागने का वक्त आ गया है, तो आप राष्ट्रवादी ताकतों के साथ खड़े हों। यदि इस पुनीत कार्य में, पुण्य कार्य में आप हमारा सहयोग दें तो यह सनातन धर्म बहुत तेजी से आगे बढ़ सकता है और मलेच्छ स्वयं ही सीधे हो सकते हैं और हम और आप मिलकर के इस पूरे विश्व को समझा सकते हैं कि इस्लाम की ईमानदारी केवल और केवल उसके दीन के लिए है, किसी देश के लिए नहीं। जबकि हमको अपना देश सुरक्षित चाहिए और सबसे पहले चाहिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ इसी प्रकार से बने रहें। इस वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे संग बोलिए जय हिंद, वंदे मातरम।